तो हलो गाईज मैं हूँ इरलाल और क्रेजी गबर आर्मी में आपका स्वाकत है तो गाईज आज मैं इस जीओ के मॉबाइल को इसको बीच में से काटने के बाद क्या होता है और ये मॉबाइल बिल्कुल चालू पंडिशन में है तो गाईज चलिए वीडियो को फटापट से शुरू करते हैं और गाईज क्यों आप लोग मुझे सबोर्ट नहीं कर रहे हो यां कर दो ना प्लीज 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 सपोर्ट कर दो यां आपको छोटा भाई ही तो चलिए फटापट से वीडियो को शुरू करते हैं तो बाई यह रहा हमरा जीओ का फॉन और यह बिल्कुल चलू कंडिशन में है और यह थोड़ा सा डेमेज हो गया था तो इसे सजी नहीं नहीं कर पाया था और यह देगा बिल्कुल चलू कंडिशन है और इसमें दिखा देता हूं जो यह वेक्टरि नहीं और हम इस मोबल को यह से काटने वाले हैं और यह से नहीं काटेंगे यह से नहीं काट सकते हैं क्योंकि विस्ष्वर्ड़ हो सकती है वेक्टरी तो चलिए शूरू गरते है तो दोसो थोड़ा सा काटने पर डिस्प्ले है जो चली गई आसे है जिदी के वाइट वाइट हो गई और दोस्तों यह डिस्प्ले है जो पूरी तरह से हो गई बन और एक बार इसको पूरी पूरे को काट देते हैं तो गाइज मैंने हमारे जियोपॉन को पूरी तरह से काट दिया है और अब हमें इसको क्लेंट से हटा देता हूं और फिर वाद में आपको दिखाता हूं और गाइज मैं में में जगे पर रही बोलूंगा ताकि आपको ज्यादा डिस्टप्ना हो और यह देगे है पूरी तैसे कट गया है यह देगे है और यह अंदर से रंग विरंगे भी है कि अगर बात करें इस मोवल के अंदर कि हमें क्या दिख रहा है तो बहुत सारी ब्लेट्स और इलेक्ट्रोनिक्स डिवाइज और इसमें कुछ रंग भी रंगे भी दिख रहे हैं तो इसमें मैं सोच रहा होगी पहले मैंने एक का दो किया था अब मैंने मैं सोच रहा होगी दोगा चार प्यों नहीं किया जाए तो चलिए फटापर से इसको काटते हैं और उपर वाला जो हिस्सा है मैंने वो काट दिया है मैं आपको दिखा देता हूँ यह देगे है और केमरा हमारा बिल्कुल सरी सलामत है अभी तक और यह देगे इस तरह से मॉबल था हमारा और दो से तीन होगे हमारा मॉबल यह देगे यह देगे है अंदर का डिवाइस और यह वाला हमारा है जो केमरा ही है मेरा हार लग रहा है देगे है जो यह हमारा केमरा है बिल्कुल सरी सलामत है भी और यह हमारी डिस्प्लेय दिस्प्लेय है यह देगे है डिस्प्लेय के पार्स निकल देगे अंदर चार्स निकल बार शुद्दा करा दो यह दोर्ट बार बीदा यह दो तो और ये रहे है इस पर कटकर हमसेश और ये दिए ये पार्स है और चलिए इसको भी खाटते हैं तो guys यहाँ पर बच लिया है जीयो फान का भीच वाला हिस्सा और इस मएं ठलेता हूं यह देग है को यह इस तरह से दिखता है हमków जीओ को अधिर कटने के बाद झाल झाल और मुझे नहीं लगता था कि एक जीओ के पौन में इतना सारा सा कच्छा हो जाएगा तो बैज कोई बात नहीं मैं करता हूँ साहब आप कीजे लाइक